सुशांत सिंह राजपूत केस को अब तक तीन महीने से भी ज़्यादा वक्त गुजर चुका है। अब तक इस केस का कोई ऐसा सुराग हाथ नहीं लगा है जो ये साबित कर सके कि सुशांत की मौत सुसाइड है या फिर एक मर्डर। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो लगातार इसमें सामने आए ड्रग एंगल की जांच कर रही है, जिसमें कई बड़े बड़े खुलासे हो रहे हैं। साथ ही कई बड़ी सेलिब्रिटीज़ के नाम भी इस ड्रग कनेक्शन से जोड़े जा रहे हैं। वहीं एनसीबी द्वारा गिरफ्तार किए गए एक्ट्रेस Rhea चक्रवर्ती और उनके भाई शौविक चक्रवर्ती ने हाल ही में मंगलवार को बॉम्बे हाई कोर्ट में जमानत याचिका दायर की, जिसके बाद कोर्ट में सुनवाई होना थी, लेकिन बारिश के चलते सुनवाई टल गई। आज हाई कोर्ट की छुट्टी है। बीती रात से मुंबई में हो रही मूसलाधार बारिश के चलते आज बॉम्बे हाई कोर्ट बंद है। आपको बता दें कि रिया और शौविक की इससे पहले भी कोर्ट ने जमानत याचिका को खारिज कर दिया था, जिसके बाद उन्हें चौदह दिन के लिए सलाखों के पीछे रहना पड़ा था और वो दोनों अब भी सलाखों के पीछे ही हैं। जानकारी के मुताबिक विशेष अदालत ने मंगलवार को एक्ट्रेस की न्यायिक हिरासत की अवधि 6 अक्टूबर तक बढ़ा दी है। साथ ही विशेष अदालत ने 11 सितंबर को शौविक, सैमुअल मिरांडा और मामले में अन्य आरोपियों द्वारा दायर जमानत याचिका को खारिज कर दिया था, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत केस में सैमुअल मिरांडा के साथ एनसीबी ने शौविक को 5 सितंबर को दिवंगत एक्टर के लिए ड्रग हासिल करने और उसके लिए पैसे देने के आरोप में गिरफ्तार किया था, जिसके बाद दीपेश सावंत और ड्रग डीलर अबू बासित परिहार ने भी हाईकोर्ट में जमानत याचिका के लिए रुख किया। उनकी जमानत को लेकर पिछले दिनों ही सुनवाई हुई थी। वहीं अब उनकी याचिकाओं पर अगली सुनवाई उनतीस सितंबर को होगी। बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा दीपिका पादुकोण का नाम भी ड्रग एंगल में सामने आया था, जबकि अब इस केस में बॉलीवुड की एक और मशहूर अदाकारा दिया मिर्जा का नाम भी सामने आया है। इस मामले की जांच की जा रही है। एनसीबी को हर दिन कोई ना कोई नया सुराग हाथ लग रहा है, जबकि अब दिया मिर्जा का नाम इस केस में सामने आ रहा है। जल्द ही एनसीबी एक्ट्रेस को समन भेजकर उन्हें पूछताछ के लिए बुला सकती है।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।